्ट वेलकम यूटोब आधर सैंज दोस्तों आज हम एक तॉपिक का निवह मैंकर सॉल करेंगे जो आज हम टॉपिक ले रहे हैं वह इसमें हम जो में क्रूपर करने जा रहे हैं वह चाहिए यो की कि यूजिसी ने डिसंबर 2013 में पूछा गया था कोशल को स्वाल करने से पहले दोस्तों मैं आप सबसेंद करूंगा कि आप मैं चैन को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया देख लिए ने कोशिए और दिसंबर 2013 में पूछा गया था एक आप अपिन्स 25 meter एज 2-20 meter apart along the direction of flow of water the difference in there hydraulic head is 1 meter if hydraulic conductivity is 50 meter per day the rate of flow of water per day per meter of distance perpendicular to the flow of water is इसमें हमें चार ऑप्षिन गीवन है प्रहला है 25 56.25 एंट वन मीटर क्यों पर दे पर मीटर दोस्नों इसमें जो फार्मला यूज होगा वह होगा हमाया डाटसी लौ से हमारा फार्मला जो है देट फ्लो इस गोल टू किया डेल्टा एच बाई डेल्टा एक्पड्रों जो इसमें है के हमारा है hydraulic head in meter and delta L है हमारा distance between two aquifer or bell तो दोस्तों जो हमें given question में वो देख लेते हैं कि हमें given question में already 50 meter per day delta H हमें given है 1 meter hydraulic difference in hydraulic head delta L हमें given है the distance between two aquifer that is 200 meter और जो हमारा है thickness of aquifer 25 हमें given है question में है तो हम सारी value अपनी equation में put कर देंगे तो जो हमारा q है हो जाएगा है 50 kq लग दिया हमने मीटर है कि एक लग दिया हमने 25 meter per day दे देन है कि सब्सक्राइब दोस्तों यहां पर यह नहीं होगा हमारा होगा 50 meter per day कि की value में है 50 meter per day हमारा 25 होगा और जो हमारा delta H1 है divided by 200 meter तो जो हमारा मेरीकल में कोई problem आ रहे हैं तो आप हमें comment वर कि जरूर बताएं धन्यवाद है हो है है